Hello my lovely students, welcome back to my YouTube channel science by Deepa. देखो, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को सॉल्व कराएंगे। अगर आप मेरी इस वीडियो को पहली बार अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं तो फटाफट जाकर मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर देना। And one more thing, bell icon को हिट कर देना ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। ठीक है, चलो अब without wasting a time let's start question number fifteen. क्या कह रहा है ये? Give possible expression for the length and breadth of each of the following rectangles in which their areas are given. क्या एरिया है? इसमें दो पार्ट दिए हुए हैं। एरिया लिखा हुआ है twenty five a square minus thirty five a plus twelve. चलो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं, हमें ये पता है कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता क्या है, ये होता है लेंथ इनटू ब्रेथ। ठीक है, इसको आपको दिमाग में याद रखना है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन में एरिया दिया हुआ है वो पॉलिनोमियल फॉर्म में दिया हुआ है। किस फॉर्म में दिया है? Polynomial. Twenty five a square minus thirty five a plus twelve. अब इसको हम लोग को लेंथ इनटू ब्रेथ के फॉर्म में निकालना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये देखो इसमें हाईएस्ट डिग्री टू है, इसमें हम लोग मिड टर्म स्प्लिटिंग करेंगे। ठीक है, सबसे पहले क्या है, ट्वेंटी फाइव का ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो, क्या आ जाएगा थ्री हंड्रेड। अब ऐसा थर्टी फाइव का फैक्टर करना है आपको कि इंटू करने पे थ्री हंड्रेड आए और प्लस माइनस करने पे आपका थर्टी फाइव आए। तो देखो मुझे तो देखते ही समझ में आ जाएगा, आप इतने क्वेश्चन लगा चुके होगे कि आपको भी आइडिया हो जाएगा। यहाँ पर देखो क्या आएगा, अगर मैं फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी करूँगी तो मुझे पता है ये थ्री हंड्रेड इंटू में होगा, और फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी करूँगी तो ये थर्टी फाइव आ जाएगा। ठीक है, चलो अब हम लोग इधर लिखते हैं ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर और दूसरी तरफ लिखेंगे प्लस ट्वेल्व। अब थर्टी फाइव को कैसे हम लोग फैक्टराइज किया है, फिफ्टीन एंड ट्वेंटी में हमें माइनस का थर्टी फाइव लाना है तो दोनों नंबर हमारे माइनस में रहेंगे, twenty mine a minus fifteen a. ठीक है, अब ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व करा three hundred and twenty plus fifteen करा थर्टी फाइव ए। अब देखो कैसे लिखना है, यहाँ पर फाइव को कॉमन ले लेना है और अंदर आ जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव ए, ऐसे लिख लेंगे, माइनस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, then minus का थ्री हम लोग कॉमन लेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन ए यानी फाइव ए, और माइनस आएगा यहाँ पे, प्लस था पर माइनस आ जाएगा क्योंकि माइनस कॉमन ले लिया फोर। ठीक है, अब दो ब्रैकेट हमारे ऐसे आ गए। अब क्या लिखेंगे फाइव ए माइनस फोर, दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे फाइव ए माइनस थ्री, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। इसमें लेंथ क्या आ जाएगी, five a minus four is a length, five a minus three is a breadth. ठीक है, ये हमारा जो है लेंथ एंड ब्रेथ निकल गया। अब हम लोग चलेंगे पार्ट टू में। देखो पार्ट टू क्या लिखा हुआ है, सेम इसी तरीके से पार्ट वन की तरह हम लोग सॉल्व करेंगे।
एरिया क्या लिखा है, thirty five y square plus thirteen y minus twelve, ठीक है, ये हमारा एरिया लिखा हुआ है। अब हम बात करें रेक्टेंगल ऑफ एरिया की, रेक्टेंगल रेक्टेंगल के एरिया की, तो वो क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन लिख लेते हैं फिर से, thirty five y square plus thirteen y minus twelve. अब हम लोग इसमें मिड टर्म स्प्लिटिंग यूज करेंगे। Again thirty five into twelve करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव इंटू ट्वेल्व करने पे ये हमारा फोर टू ज़ीरो, यस चार सौ बीस आ जाएगा। अब आप चार सौ बीस को दूसरे वे में मत लेना। अब थर्टीन वाई का हम लोग थर्टीन का मतलब फैक्टराइज करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हम लोग देख लेते हैं ट्वेंटी एट इंटू फिफ्टीन। अगर ट्वेंटी एट इंटू फिफ्टीन करेंगे तो फोर टू ज़ीरो आएगा and twenty eight minus fifteen करेंगे तो थर्टीन आएगा। अब देखो नीचे लिखेंगे हम लोग थर्टी फाइव वाई स्क्वायर और यहाँ पर लिखेंगे प्लस का ट्वेंटी एट वाई माइनस का फिफ्टीन वाई माइनस ट्वेल्व, ठीक है, बड़ा सिंपल सा है। अब इसमें हम लोग को कॉमन ले लेना जैसे हम लोग करते हमेशा, ठीक है। पहले क्या कॉमन लेना है, सेवन वाई हमारा कॉमन आएगा। जब सेवन वाई कॉमन आएगा तो अंदर क्या बचेगा, हमारा बचेगा फाइव वाई प्लस फोर, ठीक है। दूसरे ब्रैकेट में माइनस कॉमन लिया, थ्री कॉमन लिया, ठीक है, तो आ जाएगा फाइव वाई माइनस प्लस का फोर आ जाएगा क्योंकि माइनस मैंने कॉमन ले लिया। अब यहाँ पर आ जाएगा seven y minus three and दूसरे ब्रैकेट में फाइव वाई प्लस फोर, तो हमारा यहाँ पे लेंथ इनटू ब्रेथ निकल कर आ गया। For more videos please visit my channel. Thank you so much and keep support me.